हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं हिस्ट्री का चैप्टर। हिस्ट्री का चैप्टर अत्यंत महत्वपूर्ण है हर एक क्लास के बच्चों के लिए, खास तौर पे जो यूपीएससी एग्जाम तैयार करना चाहते हैं तो इस वीडियो का जो है फ़ायदा उठा सकते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी उनके लिए रहेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। संस्कृति विकास। आखिर संस्कृति विकास कैसे हुआ, किस काल में? तो काल जो हमारे समय है 750 से लेके 1200 ईस्वी के मध्य भारतीय जो है परिदृश्य। तो इसके दौरान यानी 750 से लेके 1200 के बीच में संस्कृति विकास किस प्रकार हुई, इस पे जो है हमें प्रकाश हम डालेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इस समय संस्कृति की क्या दशा थी। दोस्तों ये ऐसा ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि 750 से लेकर 120 ईस्वी के मध्य भारतीय परिदृश्य के जो है संस्कृति विकास पर प्रकाश डालिए। तो क्वेश्चन तो आपको कहीं से कैसे भी बना के आ सकता है। अगर आपको संस्कृति विकास के अंतर्गत क्वेश्चन आता है तो ये क्वेश्चन बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। सिर्फ आपको ध्यान रखना है कि 750 से 1200 के बीच के अंतर्गत पूछा गया हो। तो एग्जाम में अगर आप टॉपिक से समझ लेते हो ना, तो एग्जाम में जैसा मर्जी क्वेश्चन आ जाए टॉपिक के रिगार्डिंग आप अच्छे से अच्छे आंसर कर सकते हो, चाहे एमसीक्यू में हो, चाहे यूपीएससी एग्जाम के बच्चे हो, चाहे कोई भी हो। कहते हैं क्वेश्चन को समझना बहुत ज़रूरी है और टॉपिक को समझ लेने का अर्थ होता है कि आपने हर एक चीज़ों को जो है विस्तार पूर्वक समझ लिया है। तो यहाँ पर हमारे समक्ष संस्कृति विकास कहते हैं नई क्षेत्रीय शक्तियों को आने से नए राजनीतिक संस्कृति क्षेत्रों का उद्भव हुआ। जैसे उत्तरी गुजरात में बंगाल, उड़ीसा, मध्य भारत में महाराष्ट्र तथा दक्षिण भारत में आंध्र और कर्नाटक, तमिलनाडु में। हमारे वर्तमान काल साहित्य भाषा के रूप में नींव उसी युग में पड़ी थी। यानी देखा जाए तो इसी युग में जो है इसका नींव पड़ा था। बंगाली, असमिया, उड़ीसा, मराठी इत्यादि भारत के उत्तर दक्षिण पूर्व भाग में बोली जाने वाली भाषा इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। इन भाषाओं में रचे गए साहित्य ने संस्कृति के एकाधिकार को समाप्त कर दिया। यानी देखा जाए तो भाषा में रचे गए साहित्य संस्कृति के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया और नई क्षेत्रीय शासकों के संरक्षण के कारण ही स्थानीय भाषा में विविध साहित्य का सृजन भी हो सका। देखिए, जब तक अगर कोई क्षेत्रीय शासक कोई साहित्यिक लिखने के लिए किसी भी रचनाकार को प्रोत्साहित नहीं करेगा तो वो नहीं लिख पाएगा। तो इससे ये पता लगता है कि जो क्षेत्रीय राजा हुआ करते थे वो भी साहित्य के संग्रह करना चाहते थे, क्योंकि बहुत से रचनाएँ जो थी जिसका जो है उन्होंने अपने ही लैंग्वेज में अनुवाद किया। तो इसका मतलब है वो भी जानना चाहते थे कि इसमें था क्या। तो इसका जो है सबसे बड़ा एग्जाम्पल यही हमारे समक्ष आता है कि इस काल के सर्वाधिक प्रमुख क्षेत्रीय भाषा की रचनाएँ चोल शासकों के शासनकाल में कदम द्वारा रचित तमिल रामायण रही। यानी कदम जो है द्वारा रचित गई गई रामायण कौन सी थी? तमिल लैंग्वेज में लिखी गई रामायण रही। और इसी प्रकार कर्नाटक क्षेत्र में पंपा, जिसे कन्नड़ साहित्य के महत्वपूर्ण रत्नों में से एक माना जाता है, ने पंपा भारत के नाम से प्रसिद्ध विक्रम अर्जुन विजय की रचना की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी रहता है और ये रचनाकार का नाम भी आपसे पूछा जा सकता है अगर कोई भी आप जो है कंपटीशन के एग्ज़ाम दे रहे हो। और बच्चों, आज से ही आपको स्टार्ट हो जाएगा कंपटीशन की स्टार्टिंग, क्योंकि आपको पता है कि जो क्लास में आप पढ़ रहे हो ना वो बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है और यहाँ से ही एमसीक्यू बनता है बड़े बड़े एग्जाम में। तो अभी कहता हूँ ना कि ध्यान से पढ़ो, समझ के पढ़ो और अच्छा से करने की कोशिश करो। इसी प्रकार आंध्र क्षेत्र में नन्याल ने महाभारत के कुछ अंशों का अनुवाद तेलुगु में किया था। किसने किया था पहले? नैनियान नैनियान ने किया था। महाभारत कुछ अंशों का तेलुगु में अनुवाद किया, जिसे कवि तिक्कन्ना ने जो है तेरहवीं शताब्दी में से पूर्ण करके दिखा दिया। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था इस जगह पर कि उस समय के राजा भी जो है बड़े बड़े लेखों को संग्रहित करना चाहते थे अपने ही लैंग्वेज में और अपने जनमानस को जो है सही रास्ता दिखाने के लिए अग्रसर हो रहे थे। क्योंकि आपको पता है रामायण जो है एक आदर्शमय जो है ग्रंथ है, आदर्शमय जो है विचारधारा है, जिसमें राम की जो है मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में दर्शाया गया है। यद्यपि संस्कृति की महत्ता विद्वानों ने ज्ञान की भाषा के रूप में बनी रही। संस्कृति में लिखी गई इस काल की प्रमुख रचना थी कथा संग्रह, यानी कथा संग्रह जिसे हम कहते हैं कथा सरिता सागर। कथा सरिता सागर सबसे प्रमुख रचना थी जो किस भाषा में लिखी गई थी? संस्कृति भाषा में लिखी गई थी। कश्मीर के विभिन्न शासकों का विवरण प्रस्तुत करने वाला कल्हण द्वारा रचित राजतरंगिणी, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट था। देखिए राजतरंगिणी के हर एक एग्जाम में क्वेश्चन में जरूर आता है। कभी राजतरंगिणी रचना रचयिता कौन थे? तो कल्हण थे। राजतरंगिणी में किस क्षेत्र के बारे में वर्णन है? तो कश्मीर के बारे में है। कश्मीर का हमें जानकारी किससे मिलती है? तो राजतरंगिणी से मिलती है। कश्मीर के बारे में किस लेखक ने लिखा था? कल्हण ने। तो देखिए कितना क्वेश्चन बन जाता है। तो ये ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आता है, आपको भी पता है। तो आपको पता है ना कि इससे अधिक आपको कहीं मिल ही नहीं सकता। कहते हैं उसके बाद तथा पालक शासकों के काल में बंगाल के कवि जयदेव द्वारा रचित गीत गोविंद। गीत गोविंद का रचयिता कौन है? जयदेव। जयदेव ने किस रचना की रचना की थी? गीत गोविंद का। तो ये काफी इंपॉर्टेंट रहता है।
राज संरक्षण प्राप्त करने वाले अन्य भी जो है गतिविधियाँ थी मंदिर निर्माण, यानी राज्य संरक्षण के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात थी मंदिर का निर्माण करना। इन मंदिरों का जो है निर्माण कर, कराने वाले शासकों ने जो है गौरव तथा शक्ति को दर्शाया। जितना भव्य मंदिर उतना ही शक्तिशाली उसकी निर्माण कराने वालों, करवाने वाला माना जाता है, क्योंकि देखिए जितना भव्य मंदिर होगा उतना ही राजा भी उतना ही प्रभावशाली होगा। यकीनन इसमें परंपरा संबंध था। मंदिर निर्माण तथा उसके नियमित रख रखाव में बड़ी मात्रा में मानव तथा वित्तीय संसाधन की आवश्यकता पड़ती होगी। यह तभी संभव था जब वह राज राजधानी तथा शक्तिशाली हो, यानी राज्य जो धनी हो और शक्तिशाली हो, तभी जो है इतने बड़े बड़े मंदिरों का निर्माण करवाना और इतने बड़े शिल्पकार करवाना तभी संभव हो पाता है। इस काल के दौरान निर्मित हुई मंदिरों का स्थापत्य कला में हम तीन श्रेणियों का उदय पाते हैं, जिन्हें नागर, द्रविड़, वेसर यानी मिश्रित के नाम से जाना गया है। नगर शैली की प्रमुख विशेषता विशाल मीनारों का निर्माण था और इस शैली में निर्मित मंदिर उत्तर भारत के विस्तृत जो भूभाग में फैले हुए थे, विशेषकर मध्य भारत, गुजरात तथा उड़ीसा में। तथापि प्रचलित नागर शैली में भी क्षेत्रीय स्तर पर क्षेत्रीय विशेषताएँ थी। इस शैली के प्रमुख मंदिर में भुवनेश्वर में जो है लिंगराज मंदिर, कोणार्क का जो है सूर्य मंदिर और दक्षिण भारत मंदिर निर्माण की द्रविड़ शैली काफी विकसित हुई। चोल शासक काल में यह अपने गौरव के उच्चतम स्तर पर पहुँच चुकी थी और इस शैली की प्रमुख विशेषता थी गर्भ गृह गर्भगृह, विमान, मंडप, जो कि गो गोरम का निर्माण था। यानी ये सारे प्रमुख शैलियाँ थी, ठीक है। गर्भगृह, विमान, मंडप पुरम, मंडप गोपुरम का निर्माण, यानी गर्भगृह से तात्पर्य था मुख्य देव का अंतर्निवास स्थल। देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट है ना, गर्भगृह का अर्थ क्या होता है? तो गर्भगृह का अर्थ होता है मुख्य देव का अंतर्निवास स्थल, जहाँ पर वो स्वयं निवास करते हैं। गर्भगृह के ऊपर बनी इमारतों को विमान कहा गया और मंडप अंक स्तंभों का विशाल भवन जो गर्भगृह के सम्मुख निर्मित होता था। मंदिर क्षेत्र के चारों ओर बने भव्य बड़े दरवाजे को हम जो है गो गोपुरम कहा गया। और इस शैली का सर्वाधिक प्रमुख जो है मंदिर चोल शासक राजा राज द्वारा जो है तंजौर स्थित बृहदेश्वर मंदिर था। विदेश्वर मंदिर बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट था। कहते हैं वेश्वर मंदिर जो है, विदेश्वर मंदिर मिश्र पद्धति का जो है प्रतिनिधित्व करते थे और ये चालुक्य शासकों के संरक्षण में निर्मित हुई। देखिए चालुक्य शासक ने जो है इसका निर्माण करवाया और बादामी कर्नाटक के निकट पट्टदकल में पाए गए। मूर्ति निर्माण के क्षेत्र में भी इस युग में नई ऊंचाई को छुआ और चोल कलाकारों द्वारा तांबे की बनी नटराज की मूर्ति इस युग की अनमोल देन थी। और इन मूर्तियों में जो है शिव के नृत्य करने की जो है भंगिमा में दर्शाया है, जो कि अपनी धुन और संतुलन में अतुलनीय है। तो आप समझ सकते हो कि इस समय जो है शिव का जो है नृत्य यानी जो है नटराजन के रूप में दिखाया गया, जो कि संतुलन और अतुल संतुलन का सबसे बड़ा अतुलनीय उदाहरण माना जा सकता है। अब सोचिएगा कि ये कैसा जो है, कैसा स्टैचू है, कैसा तस्वीर है। चलिए देखते हैं कैसा है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि शिव के द्वारा जो नृत्य करते हुए जो संतुलन के बैलेंस किए हुए हैं, ये इनको नटराज के रूप में जाना जाता है और लोग इनको नटराज के रूप में ही इनको प्रसिद्धि मिला है। बहुत से साहित्यकार को जो है नटराजन की मूर्ति के रूप में उनको सम्मान दिया जाता है। तो कहते हैं ये बहुत काफ़ी उत्कृष्ट उस समय के जो है उदाहरणों में से एक समझा जा सकता है।